हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अनार पे इतने सारे फूल लाने के लिए मैं अनार के पौधे में क्या डालती हूँ, ये चीज़ फ्रेंड्स मैं आपको आज बताऊँगी। तो जो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मेरे इस अनार के पौधे पे देखो इतने सारे फूल आए हुए हैं और बहुत सारे इस पे फूल हैं। जो ये पौधा है ये फूलों से भरा हुआ है। हर एक ब्रांच पे इस पे जो है दस बारह दस बारह इस पे फूल निकले हुए हैं और छोटा सा पौधा है और सारा जो है फूलों से लदा हुआ है और बहुत ही सुंदर लग रहा है ये। और जो ये जो फूल हैं ये जल्दी से अपने फल में कन्वर्ट होंगे और हमें जो है फल ही फल अनार ही मिलेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स जो इसकी पौधे की ये देखो, एक ब्रांच पे दो तीन दो तीन गुच्छों में इसमें जो है फूल आए हुए हैं। और जो इसकी जो पुरानी ब्रांच होती है, उस पे फूल आए हुए होते हैं, वो जल्दी से फल में बदल जाते हैं। और जिसकी नई ब्रांच होती है, उस पे जो फूल आते हैं वो फल में कन्वर्ट नहीं होते और वो झड़ जाते हैं। और इस तरह से देखो, इस पे बहुत सारे जो है फूल हैं। इसमें मैं एक ही चीज़ डालती हूँ जो मैं आपको बताऊँगी फ्रेंड्स। और बहुत ही स्वस्थ जो है मेरा ये पौधा खड़ा है और सारा जो है फूलों से लदा हुआ है। और इसके जो नीचे की ये जो करीब सात आठ इंच की जो होती है इसकी ब्रांच, इस पे आप कोई भी पत्तियाँ वगैरह न आने दें। तो फ्रेंड्स मैं इसमें चूने का पानी का घोल बना के और लिक्विड आप वो घोल इस पौधे में दे सकते हैं या फिर आप एन पी के का इस पे छिड़काव कर सकते हैं।